सबसे पहले आप ये वॉइस सुनो।
लहरें एक स्थिर लय में किनारे से टकराईं, ध्वनि की एक सिम्फनी जो पूरी रात गूंजती रही। हवा पेड़ों के बीच से फुसफुसाते हुए, पत्तों को सरसराते हुए और नमक और रेत की गंध लेकर चलती हुई।
दोस्तों अभी जो आवाज आपने सुनी है वो एक ए आई जनरेटेड आवाज है और वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। दोस्तों भरोसा करो, अब एक अच्छी ए आई वॉइस जनरेट करने के लिए आपको elevenlab website पे जाने की कोई जरूरत नहीं है। दोस्तों मुझे पता है कि आप लोग elevenlab website में हो रही प्रॉब्लम से अभी भी परेशान हैं और ये वेबसाइट अब पैसे भी मांग रही है। दोस्तों इसीलिए आज मैं आप लोगों के लिए एक बार फिर elevenlab का अल्टरनेटिव लेके आया हूँ, जहाँ से आप अनलिमिटेड ए आई वॉइस जनरेट कर सकते हो, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। और यहाँ पे आपको elevenlab से काफी अच्छी वॉइस देखने को मिलेंगी। दोस्तों इससे पहले भी मैंने इसी टॉपिक पे एक वीडियो बनाई थी जिसे आप लोगों ने काफी पसंद किया है। तो जिन लोगों ने अभी तक इस वीडियो को नहीं देखा है वो लोग इस वीडियो को देखने के बाद में इस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि ये वेबसाइट भी हंड्रेड परसेंट फ्री है। अगर आप लोग ये दोनों वीडियो देख लेते हैं तो आपको फ्री में ए आई वॉइस जनरेट करने के लिए काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर आपको जो भी ऑप्शन पसंद हो आप उनका यूज अपने वीडियो में कर सकते हो। तो दोस्तों आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी वेबसाइट लेके आया हूँ जिसे आप जब तक चाहे फ्री में यूज कर सकते हैं। इसमें आपको एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं है और इसमें आप जितनी चाहे उतनी वॉइस ओवर कर सकते हो और इसमें आपके लिए कोई लिमिट भी नहीं है। आप यहाँ से हिंदी, इंग्लिश किसी भी लैंग्वेज में वॉइस ओवर कर सकते हो। और अगर आप इन ए आई वॉइस को अपने वीडियो में यूज करते हो तो मैं गारंटी लेता हूं कि आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा और ये A I voice hundred percent monetize भी होंगी। तो चलिए अब देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। अब यहाँ से आपको सर्च करना है ऑडियो जूनियर। अब आपके सामने इस वेबसाइट का लिंक आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस वेबसाइट का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहो तो वहां से क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हो। लिंक पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको ऊपर दिए हुए इन थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको वीडियो टूल का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको टेक्स्ट टू स्पीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ से आपको इसे थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो साफ साफ लिखा है the tool is free for using by anybody for any commercial ready purpose, no watermark and other restrictions that would draw you from using our tool any time in the future. इसका मतलब है कि ये टूल बिल्कुल फ्री है, इसका उपयोग आप कहीं भी कर सकते हो और इसी के साथ इसमें आपको कोई भी वाटरमार्क देखने को नहीं मिलेगा और ना ही इनकी तरफ से आपको फ्यूचर में कोई कॉपीराइट मिलेगा। तो आपको पता चल गया कि ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है और इसमें आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपको इसको यूज कैसे करना है। तो इसके लिए आपको फिर से ऊपर जाना है। अब यहाँ पे आपको क्रिएट प्रोजेक्ट की एक बटन शो हो रही है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको लैंग्वेज का एक ऑप्शन शो हो रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको काफी सारी लैंग्वेज देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको वो सारी लैंग्वेज मिल जाएंगी जो आपको चाहिए। तो मुझे यहाँ से हिंदी लैंग्वेज चाहिए तो मैं यहाँ से हिंदी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लूंगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पे वॉइस का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपको मेल और फीमेल की काफी सारी वॉइस मिल जाएंगी। आपको यहाँ से एक एक करके सभी को प्ले करके देख लेना है। फिर आपको यहाँ से जो भी वॉइस पसंद हो आपको उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से किसी एक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब इसके बाद आपको यहाँ पे प्लेबैक स्पीड और पिच का एक ऑप्शन मिल जाएगा। प्लेबैक स्पीड से आप अपनी वॉइस की स्पीड को कम ज्यादा कर सकते हो और वहीं पिच से आप अपनी वॉइस की टोन को चेंज कर सकते हो।
फिलहाल मैं इन दोनों को ऐसे ही रहने दूंगा, मैं इनमें कोई भी चेंजेस नहीं करने वाला हूँ। अब इसके बाद आपको टेक्स्ट टू स्पीच का एक ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे आपको अपनी स्क्रिप्ट को लिखना है, या आपके पास पहले से ही कोई स्क्रिप्ट लिखी हुई है तो आप उसे वहां से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे मेरे पास पहले से स्क्रिप्ट लिखी हुई है तो मैं उसे वहां से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। आपको भी इसी तरह से कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ पे मैक्सिमम एक हजार वर्ड्स लिख सकते हो और क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट फ्री है तो आप एक एक हजार वर्ड्स करके जितनी चाहो उतनी बड़ी वीडियो बना सकते हो। इसमें आप कितनी भी बार बनाओ आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। अब यहाँ पे आपको प्रीव्यू का एक ऑप्शन हो रहा है, इस पे क्लिक करके आप अपनी ए आई वॉइस को डाउनलोड करने से पहले ही सुन के देख सकते हो। तो एक बार मैं आपको इसे प्रीव्यू करके दिखा देता हूँ।
किसी राज्य में एक प्रसिद्ध चित्रकार रहता था। उसकी चित्रकारी की चर्चा दूर दूर तक थी। उसकी बनाई चित्रकारी महंगे दामों पर बिका करती थी। राजा ने उसे अपने दरबार में शाही चित्रकार का दर्जा दिया हुआ था।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपकी वॉइस कितनी रियल वॉइस लग रही है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे इस ऐड वाले बटन पे क्लिक कर देना है, जिसके कुछ ही सेकंड बाद आपकी ए आई वॉइस जनरेट हो जाएगी, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब इस वॉइस को आपको अपने मोबाइल की गैलरी में सेव करने के लिए क्या करना है, इसके लिए सिंपल आपको इस सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके सामने काफी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ से आप इसे एम पी फोर और एम पी थ्री दोनों फॉर्मेट में सेव कर सकते हो, लेकिन ज्यादातर application M P three format support करते हैं, तो इसलिए हम यहाँ से इसे एम पी थ्री में सेव करेंगे। तो इसके लिए आपको इस एम पी थ्री वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपको इस एक्सपोर्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब इसके बाद इस सेव वाले बटन पर क्लिक करके आपको इस वॉइस को अपने मोबाइल की गैलरी में सेव कर लेना है। I hope कि ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज वीडियो पे एक लाइक कर देना और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय। और जिन्होंने अभी तक ये वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज जाके ये वाली वीडियो भी देख लेना, ये भी हंड्रेड परसेंट फ्री है।